दोस्तों, फोटो की बैकग्राउंड को रिमूव करने की हमें जरूरत लगातार पड़ती रहती है। अब photo background को रिमूव करने के बहुत सारे सॉफ्टवेयर, बहुत सारे एप्लीकेशंस आपको मिल जाएंगे, लेकिन उनमें दिक्कत ये होती है, उनमें हमें बहुत ज़्यादा एफर्ट्स लगाने पड़ते हैं, उसके बाद जाके हम अपने फोटो की बैकग्राउंड को रिमूव कर पाते हैं। आज के वीडियो में आपको एक ऐसे सॉफ्टवेयर के बारे में बताने जा रहा हूं कि इसमें आप केवल सिंगल क्लिक से एक क्लिक करो, आपकी बैकग्राउंड हो जाएगी रिमूव, और वो भी काफी हाई क्वालिटी में। तो आइए देखते हैं कौन सा है ये कमाल का सॉफ्टवेयर। इस सॉफ्टवेयर का डाउनलोड लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, उस लिंक पर क्लिक करके आप इस सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जब आप क्लिक करोगे, आप acethinker डॉट कॉम की इस वेबसाइट पर पहुंच जाओगे। यहां से हमें acethinker picwish software अपने पीसी पर डाउनलोड कर लेना है। यहां पर Free Download का ऑप्शन आ रहा है, Free Download पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर एक ई एक्स ई फाइल डाउनलोड हो जाती है। इसके आगे एक एरो आ रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है और ओपन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आएगा इंस्टॉल फोल्डर, आपको जिस फोल्डर में इसे इंस्टॉल करना है वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद इंस्टॉल नाउ पर क्लिक कर देना है। सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने के बाद जब हम इसे ओपन करते हैं, इस तरह का इंटरफेस दिखाई देता है। यहाँ पर रिमूव बीजी का ऑप्शन मिल जाता है, रिमूव watermark का ऑप्शन मिल जाता है, Unblur faces का ऑप्शन मिल जाता है, ब्लर टू क्लियर का ऑप्शन मिल जाता है। इसके अलावा कंप्रेस का ऑप्शन भी यहाँ पर मिल जाता है। Acethinker picwish के इस सॉफ्टवेयर को आप अपने पीसी पर भी यूज कर सकते हो, एंड्रॉइड फोन पर यूज कर सकते हो, आप इसे अपने एप्पल फोन पर भी यूज कर सकते हो। Acethinker picwish के इस एप्लीकेशन को आप गूगल प्ले स्टोर और ऐप स्टोर से डाउनलोड करके यूज कर सकते हो। तो यहाँ पर सबसे पहले हम अपने फोटो की बैकग्राउंड को रिमूव करके देखते हैं। यहाँ पर remove background का ऑप्शन आ रहा है, इस पर हमें क्लिक कर देना है। अब आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देंगे, अपलोड इमेज और अपलोड फोल्डर। यहाँ पर आप सिंगल इमेज की भी बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हो और अगर आप चाहो पूरा फोल्डर आप यहाँ अपलोड कर सकते हो, और एक बार में 100 इमेजेस की बैकग्राउंड को एक साथ बल्क में भी आप रिमूव कर सकते हो। तो मैं यहाँ से एक इमेज अपलोड कर देता हूँ। अपलोड इमेज पर हम क्लिक करेंगे और यहाँ से जो भी इमेज की आप बैकग्राउंड रिमूव करना चाहते हो वो आपको यहाँ से सिलेक्ट कर लेनी है। मान लो ये वाली इमेज है, इसकी बैकग्राउंड मैं रिमूव करना चाहता हूँ तो मैं इसे सिलेक्ट करूंगा, ओपन पर क्लिक करूंगा। अब आप देख सकते हो यहाँ पर ये हमारी इमेज ऐड हो चुकी है। तो यहाँ पर हमारे फोटो की जो बैकग्राउंड है सिंगल क्लिक में रिमूव हो जाएगी। मैं यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक कर दूंगा। जैसे हम स्टार्ट पर क्लिक करते हैं ये प्रोसेस होना स्टार्ट हो जाता है। आप देख रहे हो हमारी जो बैकग्राउंड थी वो यहाँ पर पूरी तरह से रिमूव हो चुकी है। मैं यहाँ पर जूम करके आपको दिखा देता हूँ, काफ़ी शार्प एजेस हमें यहाँ देखने को मिल जाती हैं, काफ़ी बढ़िया क्वालिटी यहाँ मिलती है। इसको मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ तो आप देखोगे इस तरह से जो हमारी बैकग्राउंड थी इसकी जो एजेस हैं काफ़ी शार्प एजेस यहाँ मिल रही हैं और पूरी तरह से हमारी बैकग्राउंड यहाँ पर रिमूव हो चुकी है। और अगर आप इसे कंपेयर करना चाहो कि हमारी जो ओरिजिनल इमेज थी वो कैसी थी, तो यहाँ पर एक ऑप्शन आ रहा है, इस पर जब हम क्लिक करेंगे तो हमारी दोनों इमेजेस यहाँ पर दिखाई देंगी। ये हमारी ओरिजिनल इमेज है और ये हमारी बैकग्राउंड रिमूव होने के बाद ये इमेज हमारी यहाँ पर आ रही है। ये ऑप्शन हमें यहाँ मिल जाता है।
इसके अलावा आप इस साइड देखोगे तो यहाँ पर एक पूरा पैनल ओपन हो गया है, इसको आप एडिट भी कर सकते हो। यहाँ पर सबसे ऊपर ओरिजिनल का ऑप्शन आ रहा है। इसके अलावा यहाँ पर एक मैनुअली का ऑप्शन मिल जाता है। मैनुअली पे जब आप क्लिक करोगे अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा पोर्ट्रेट, प्रोडक्ट्स, ग्राफिक्स, साथ ही साथ यहाँ पर कलर्स का ऑप्शन मिल रहा है। आप चाहते हो अपनी बैकग्राउंड को चेंज करना तो वो आप यहाँ से कर सकते हो। जैसे मान लो मैं इसे रेड कलर, किसी भी कलर में हम यहाँ पर इसको सेट कर सकते हैं, कोई बैकग्राउंड हम यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। अगर आप अपनी किसी इमेज को बैकग्राउंड में लगाना चाहते हो तो वो भी आप यहाँ पर लगा सकते हो। प्लस के बटन पर क्लिक करके जो भी इमेज आपको बैकग्राउंड में लगानी है वो इमेज आपको यहाँ पर सिलेक्ट कर लेनी है, ओपन पर क्लिक कर देना है। ये इमेज हमारी यहाँ पर आ गई। अब इसे मान लो हम बैकग्राउंड में लगाना चाहते हैं तो सिंपल यहाँ पर क्लिक करेंगे, हमारी बैकग्राउंड यहाँ लग चुकी है। अगर मुझे ग्रीन कलर लगाना है तो मैं इस तरह से लगा सकता हूँ। कोई भी कलर आपको लगाना हो बैकग्राउंड में, कोई भी इमेज आपको बैकग्राउंड में लगानी हो, वो बहुत ही आराम से आप लगा सकते हो। रिसाइज करने का ऑप्शन हमें यहाँ मिल जाता है, original, custom, crop to the edges, ये सारे ऑप्शन यहाँ आपको मिल जाते हैं। तो रिसाइज का ऑप्शन है, बैकग्राउंड का ऑप्शन यहाँ मिल जाता है। इसके अलावा यहाँ पर हमें एक इफेक्ट का ऑप्शन दिया गया है। इफेक्ट पर जब हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमें शेडो का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इस पर आप टिक कर दीजिए, इनेबल कर दीजिए, तो आप देखोगे यहाँ पर हमारी इमेज में एक शेडो भी यहाँ पर शो होने लगी है। और शेडो को भी आप एडजस्ट कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पर इसको बढ़ा के आपको दिखा रहा हूँ, इस तरह से आप शेडो को भी एडिट कर सकते हो, जैसा भी आपको चाहिए उस तरह से आप लगा सकते हो। और यहाँ पर शेडो को हम ब्लर भी कर सकते हैं, जैसे ये ब्लर हो गया, इस तरह से कर सकते हो। ओपेसिटी को भी आप कंट्रोल कर सकते हो। इसके अलावा नीचे यहाँ सेटिंग्स का ऑप्शन आ रहा है, सेटिंग्स पर आप क्लिक करो तो यहाँ से आप आउटपुट डीपीआई का ऑप्शन भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो ये सारी सेटिंग्स करने के बाद, अपनी इमेज को एडिट करने के बाद अब आपको यहाँ पर सेव टू ऑल पर क्लिक कर देना है। तो ये इमेज हमारी सक्सेसफुली सेव हो चुकी है। आपको यहाँ व्यू फोल्डर पर क्लिक कर देना है। तो ये इमेज हमारी यहाँ पर सेव हो चुकी है, हमारे फोल्डर में सेव हो चुकी है। तो फाइनली आप देख सकते हो हमारी इमेज की क्वालिटी काफी बेहतरीन है, काफी अच्छे से यहाँ पर बैकग्राउंड रिमूव हो चुकी है। इसकी जो एजेस हैं वो भी काफी शार्प हैं। मैं आपको यहाँ जूम करके दिखा देता हूँ। तो काफ़ी बढ़िया तरीके से यहाँ पर हमारी बैकग्राउंड रिमूव हो चुकी है और इमेज की क्वालिटी भी काफ़ी बेहतरीन है। इसके अलावा यहाँ पर एक ऑप्शन दिया गया है रिमूव watermark का। अगर आपकी किसी इमेज में कोई watermark है उसे आप रिमूव करना चाहते हो तो वो भी आप सिंगल क्लिक में कर सकते हो। आपको remove watermark पर क्लिक करना है, उसके बाद अपलोड इमेज पर क्लिक करना है। मान लो ये इमेज मैं ले लेता हूँ, ओपन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद इसे सिलेक्ट करेंगे और स्टार्ट पर क्लिक कर देंगे। अब आप देख सकते हो इसके अंदर यहाँ पर ये watermark है, इसे मान लो मैं रिमूव करना चाहता हूँ तो सिंपल आपको इसे सिलेक्ट कर लेना है। ये जो हमारा कर्सर है उससे हम इस एरिए को इस तरह से सिलेक्ट कर लेंगे। जो एरिया हमें रिमूव करना है, ये watermark हमें रिमूव करना है, तो इसे हम इस तरह से यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। इसको सिलेक्ट करने के बाद हमें सिंपल यहाँ रिमूव नाउ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम यहाँ पर क्लिक करेंगे ये प्रोसेस हो रहा है और कुछ सेकंड में ही हमारा यहाँ से watermark रिमूव हो जाता है। आप देख सकते हो watermark यहाँ पर रिमूव हो चुका है।
उसके बाद आपको सेव ऑल पर क्लिक कर देना है। रिमूव watermark के अलावा Unblur फेसेस का ऑप्शन यहाँ मिल जाता है। अगर आपकी किसी इमेज में फेस ब्लर हो रखा है उसको आपको अनब्लर करना है तो वो आप कर सकते हो। साथ ही साथ ब्लर टू क्लियर का ऑप्शन यहाँ मिल जाता है। इसके अलावा कॉम्प्रेस का ऑप्शन भी मिल जाता है। किसी इमेज के साइज को आपको कंप्रेस करना हो तो वो भी आप कर सकते हो। तो ये इमेज यहाँ पर अपलोड होने के बाद आपको यहाँ पर कंप्रेशन लेवल के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। किस तरह के, किस लेवल का आपको यहाँ कंप्रेशन करना है, साइज को कौन सा साइज आपको यहाँ रखना है वो आप यहाँ सिलेक्ट कर सकते हो। लाइट है, जनरल है, स्ट्रॉन्ग है, स्ट्रॉन्गेस्ट है और इसके अलावा यहाँ रेजोल्यूशन भी आप सेट कर सकते हो कि आपको क्या रेजोल्यूशन इसका रखना है। ये सारा कुछ सिलेक्ट करने के बाद आपको सिंपल यहाँ स्टार्ट पर क्लिक कर देना है, आपकी फाइल कंप्रेस होना स्टार्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर हमारी फाइल कंप्रेस हो चुकी है। हमारी 220 केबी की फाइल थी वो अब 110 केबी की रह गई है, यानी 50% तक हमारी फाइल कंप्रेस हो गई है। Acethinker picwish का ये सॉफ्टवेयर बेसिकली एक पेड सॉफ्टवेयर है। यहाँ पर परचेज का ऑप्शन आ रहा है, परचेज पर क्लिक करके आप यहाँ पर इनके सारे प्लान्स देख सकते हो और यहाँ से आप बाय now पर क्लिक करके परचेज कर सकते हो। और अगर आपको फ्री में अपनी इमेजेस की बैकग्राउंड को रिमूव करना है तो वो ऑप्शन भी हमें यहाँ पर मिल जाता है। आपको इनके ऑनलाइन टूल को यूज़ करना होगा। अपलोड इमेज पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ से आपको कोई भी इमेज सिलेक्ट कर लेनी है। मान लो ये इमेज मैं यहाँ सिलेक्ट कर लेता हूँ, ओपन पर आपको क्लिक कर देना है और ये पूरी तरह से फ्री है, 100% फ्री है और चुटकियों में कुछ ही सेकंड में आपकी बैकग्राउंड यहाँ रिमूव हो जाएगी। आपको कुछ भी नहीं करना पड़ा, कुछ ही सेकंड में हमारी यहाँ बैकग्राउंड रिमूव हो चुकी है। और यहाँ पर आप बैकग्राउंड को चेंज भी कर सकते हो। यहाँ बैकग्राउंड चेंज करने के ऑप्शन भी हमें मिल जाते हैं। ये पोर्ट्रेट का ऑप्शन आ रहा है, इसके अलावा यहाँ प्रोडक्ट का ऑप्शन आ रहा है, ग्राफिक्स का ऑप्शन आ रहा है, वो तो आप सिलेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा कीप और इरेज का ऑप्शन आ रहा है। जो भी पोर्शन आपको रखना है, हटाना है, वो आप मैनुअली भी यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। इसके अलावा यहाँ बैकग्राउंड का ऑप्शन आ रहा है, बैकग्राउंड पर क्लिक करके आपको बैकग्राउंड में जो भी कलर रखना है वो आप यहाँ सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पर मान लो ये वाला मैं सिलेक्ट कर ले रहा हूँ, इस तरह से आप यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हो। और आप चाहो तो अपनी किसी इमेज को भी यहाँ लगा सकते हो। ये जो इमेज का ऑप्शन आ रहा है, इमेज पर क्लिक करो, प्लस पर क्लिक करो, जो भी इमेज आप बैकग्राउंड में लगाना चाहते हो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हो। मान लो ये मैं सिलेक्ट कर ले रहा हूँ, ये मैंने यहाँ सिलेक्ट करा तो आप देख सकते हो ये हमारी बैकग्राउंड में आ चुका है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने बैकग्राउंड भी यहाँ पर चेंज कर दी। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर डाउनलोड पर क्लिक कर देना है। तो ये इमेज हमारे सिस्टम पर डाउनलोड हो चुकी है। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे और ओपन पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देख लेते हैं, आप देख सकते हो हमारी इमेज की जो बैकग्राउंड थी पूरी तरह से रिमूव हो चुकी है, कोई भी watermark यहाँ पर नहीं आ रहा है और ये पूरी तरह से फ्री है। और जितनी भी इमेजेस की बैकग्राउंड को आप रिमूव करना चाहो वो आप इनके ऑनलाइन टूल को यूज करके कर सकते हो। दोस्तों इस तरह से बहुत ही आसानी से एक सिंगल क्लिक में आप अपने फोटो की बैकग्राउंड को रिमूव कर सकते हो और क्वालिटी भी काफी बढ़िया मिलने वाली है। क्वालिटी के साथ भी आपको कोई कंप्रोमाइज नहीं करना पड़ेगा। बहुत ही कमाल का सॉफ्टवेयर है। आपको ये सॉफ्टवेयर कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। आज के वीडियो में इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।